हेलो दोस्तो ग्वागत है आपका हमारे चैनल बायोवेदिक्स में और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहत जरूरी वीडियो जिसमें हम बात करेंगे कि क्या मीठा बंद करके आप डायवेटीज को ठीक कर सकते हैं क्या जी हाँ दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं कि डायवेटीज को ठीक करने के लिए आपके खान पान में क्या-क्या बदलाओ की जरूरत है और आज का वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज हमें लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजीगा तो आए शुरू करते हैं वीडियो और दोस्तो मैं आपको बताओ कि डायवेटीज आज के समय में सबसे खतरनाक बिमारियों में से एक है और ये पूरे भारत वर्ष में बड़ी तेज गती से अपने पैरों को पसा रही है तो दोस्तो आपको, हमको और सबको इस बिमारी से डरने की जरूत है और ये समझना होगा कि अगर हम इस बिमारी से बचना चाहते हैं तो हम क्या करें दोस्तो डायवेटीज होते ही सबसे पहला ध्यान जाता है कि हम अपना मीठा खाना बंद कर दे यानि हम सोचते हैं कि अगर डायवेटीज में हम मीठा खाना बंद कर दे तो हम किसी भी गंबियर इस्तिति से बच सकते हैं लेकिन दोस्तो आज हम यही बात करने वाले हैं कि क्या मीठा बंद कर देने से ही diabetes ठीक हो सकती है क्या। तो दोस्तों आप समझ ये कि अगर आप diabetes को ठीक करना चाहते हैं तो केवल मीठा बंद कर देने से काम नहीं चलेगा बलके हमें और कई बातों पर भी ध्यान देना पड़ेगा। अगर आप diabetes के अनुसार अपना diet plan फॉलो करते हैं तो आप थोड़ा बहुत मीठा खाकर भी स्वस्थ रह सकते हैं लंबे समय तक। आप समझ ये कि आप regular lifestyle में चीनी के अलावा और भी कईया से food item खाते हैं जो आपके लिए मीठी से भी ज़्यादा खतरनाक हैं। तो मैं आपको बताओं कि आप क्या क्या खाते हैं जैसे कि दोस्तों नाश्ते में blood sugar बढ़ाने वाली चीज़े कौन-कौन सी हैं वाइट bread, toast, bun, cornflakes, पराठे, आलू के पराठे, pasta, macaroni, sandwich या bread butter इन में से अगर कुछ भी खाते हैं तो ये आपके लिए चीनी से भी कई गुना ज़्यादा खतरनाक है फिर lunch और dinner की बात करें दोस्तों तो इसमें भी कई सारी शुगर बढ़ाने वाली चीज़े हैं जैसे कि आलू की सबजी हो गई छोले, हरी मटर, चुकंदर, कद्दू, शकरकंद, रतालू, ब्रॉट बीन्स या डिबबा बंद पैकिंग वाली सबज जिसका glycemic index कम हो और जिसमें शुगर की मातरा भी कम हो आपको सुबह नाश्ते में डाल रोटी या एक कटोरी ओट्स या बेसन या फिर दाल का चीला या एक कटोरी दलिया खा सकते हैं और साथ में इसके एक गिलास low fat milk पी लिजिए ये आपके लिए सबसे बेतर नाश्ता ह बात करें आपके lunch और dinner की तो इसमें आप कम से कम एक कटोरी या बड़ी कटोरी दाल की खाईए 100 ग्राम से ज़्यादा हरी सबजी खाईए और सामाने तोर पर आप दो रोटियां खाईए आप ध्यान दीजिए दोस्तों के खाने की मातरा को ना बढ़ाए इतना हो सकता है कि आप lunch में एक अंडा भी शामिल कर ले मैं आपको बताऊं दोस्तों के अगर आपका इतने खाने से पेट नहीं भरता तो आप lunch या डिनर के एक आत गंटे बाद कुछ healthy snacks भी खा लीजिए यानि एक कटोरी ओट खा लीजिए या फिर थोड़ा चीला बनवा लीजिए वो खा लीजिए या फिर दोस्तों कुछ फल भी खाया सकते हैं आप नाश्ते और lunch के बीच में और लंच और दिनर के बीच में regular फल भी खा सकते हैं ये भी आपको बहुत फायदा करते हैं तो दोस्तों आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद अगर आपक तो प्लीज हमें सब्सक्राइब भी करें